बहुत हुआ सम्मान बेटा, बहुत हुआ सम्मान। बहुत हुआ सम्मान।
भाई साहब, ये देश में हो क्या रहा है मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है। बताइए, शाहरुख खान के लड़के को जमानत नहीं मिल रही और इधर जो हमारे मंत्री जी हैं, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री मिश्रा जी, उनका लड़का नहीं मिल रहा है। अब बताइए भाई साहब, हाँ नहीं था, अब नहीं मिल रहा है, पुलिस ढूंढ रही तो मिल ही नहीं रहा है। और इधर हमारे जो yogi ji हैं उनका बुलडोजर नहीं मिल रहा है। नहीं, सही में कह रहा हूं, अगर उनके पास बुलडोजर होता तो ये मिश्रा जी और वो जो गोरखपुर के जो दरोगा जी हैं, हैं ये फरार थोड़ी घूम रहे होते। yogi ji तुरंत बुलडोजर चला करके इनका घर अब तक गिरा चुके होते, लेकिन बुलडोजर मिल ही नहीं रहा है। हम्म हमको तो लग रहा है कि मिश्रा जी का जो लड़का है ना फरार हुआ है, वो बुलडोजर लेके फरार हुआ है। हाँ, अब आपको लग रहा होगा क्या yogi ji के पास एक ही बुलडोजर था? नहीं, उनके पास दो ही बुलडोजर थे, दो बुलडोजर उनके पास थे। एक बुलडोजर मिश्रा जी के लड़का लेके भाग गया और दूसरा बुलडोजर जो गोरखपुर के दरोगा जी हैं, जिन्होंने नहीं मनीष गुप्ता को पीट पीट के मार दिया था, उनका भी एफआईआर में वो भी नहीं मिल रहे हैं। तो हमको लग रहा है कि दूसरा बुलडोजर वो लेकर के फरार हो गए। हालांकि yogi ji कहते हैं कि प्रदेश में अपराधियों के लिए जीरो टॉलरेंस की नीति हम अपनाते हैं। अच्छा, एक बात समझ में नहीं आती कि जो जीरो टॉलरेंस ये बोलते हैं उसमें कितने जीरो होते हैं, पता है आपको? नहीं पता? नहीं, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि उसमें दो जीरो होते हैं। हाँ, एक जीरो मिश्रा जी के लड़का लेके भाग गया और दूसरा जीरो वो दरोगा जी लेके भाग गए। ऐसा क्या चल रहा है? उधर हमारे modi ji का वो जो स्पीकर फोन वाला मोबाइल था ना, वो नहीं मिल रहा है, जिसमें वो खिलाड़ियों से बात करते थे ना, वो नहीं मिल रहा है। भाई साहब, अगर वो मिल गया होता तो modi ji मिश्रा जी के लड़के से बात ना कर लेते। नहीं, मिश्रा जी के लड़का भी कोई छोटा मोटा खिलाड़ी है क्या? हाँ, गजब का खिलाड़ी, क्या उछल कूद करता है, देखा नहीं क्या जीप चला रहा था, थार जी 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 जी, क्या जीप, क्या उछल कूद करता है मिश्रा जी के लड़का, कितना बड़ा खिलाड़ी है। हाँ, अब देख रहे थे चार पांच दिन से इधर उधर मीडिया के सामने उछल रहा है, इधर उछल रहा है, इंटरव्यू दे रहा है उछल उछल के। अब जब पुलिस वाला मैटर आया तो कूद के भाग गया। अब भाई साहब वो नहीं मिल रहा है, समझ रहे हैं आप?
ये लोग बात करते थे कि दाऊद को हम पकड़ लाएंगे, मेहुल चौकसी को पकड़ लाएंगे, नीरव मोदी को पकड़ लाएंगे, हाँ, विजय माल्या को पकड़ लाएंगे। और ये टेबल पे सजा सजाया मिश्रा जी का लड़का रखा था, हाँ, उसको नहीं पकड़ पाए, वो भी निकल गया गुरु। हाँ नहीं, कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि nepal भाग गया। अब भाई साहब nepal मजबूरी में गया होगा मिश्रा जी के लड़का। कैसी मजबूरी भाई? देखो, जो हमारे केंद्रीय गृह मंत्री हैं उनके लड़के को भी अंग्रेजी नहीं आती है, है ना। ये तो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हैं, उनका बेटा है, यूपी से है, तो इसको कहाँ बेचारे को अंग्रेजी आती होगी, इसलिए मजबूरी में nepal भाग के गया है। अंग्रेजी आती होती तो ये भी london भाग जाता। भैया मजबूरी किसी की समझा करो यार, है मजबूरी में किसी की हम्म, हंसना अच्छी बात नहीं है, बताइए। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं कि बीजेपी में देखो परिवारवाद नहीं है। अब भाई साहब बताइए, हम्म, ये जो मंत्री जी हैं मिश्रा जी, ये किसानों को धमकी दे रहे थे कि किसानों सुधर जाओ वरना सुधारना हमको आता है। मिश्रा जी ने धमकी दी किसानों को, और मिश्रा जी के लड़के ने गाड़ी लेके सुधार दिया, जैसा कि उनका मानना है। अब पुलिस का मैटर आ गया, तो मिश्रा जी के लड़के के बड़े पापा ने उसको कहीं हाँ पहुंचा दिया। तो देख रहे हैं लोग कहते हैं परिवारवाद नहीं है। परिवार यही होता है जिसमें लोग एक दूसरे का हाथ पकड़ के मौके बेमौके एक दूसरे की मतलब इस तरीके की मदद करें, वो होता है। हालांकि मिश्रा जी के लड़का आज पुलिस वहां पे नोटिस जाकर चिपकाए आई थी, है कि तुरंत कल आओ, आई ही नहीं, पता नहीं कहाँ भाग गया। मिश्रा जी कह रहे हैं कि नहीं नहीं हमारे लड़के की तबीयत खराब थी। आप देख रहे हैं भाई साहब, <laughs> तबीयत खराब थी। कल तक अच्छा खासा लड़का उछल कूद रहा था मीडिया के सामने, है चार दिन पहले क्या गाड़ी चला रहा था, अब अचानक मतलब तबीयत खराब हो गई। अब बच्चा अगर दो दिन स्कूल ना जाए तो वहां जाके मेडिकल सर्टिफिकेट लगाना पड़ता है, लेकिन ये मिश्रा जी का लड़का तबीयत खराब इसलिए नहीं आया। मिश्रा जी ने बोल दिया सर्टिफिकेट की क्या जरूरत है भाई, हमने बोल दिया उसकी तबीयत खराब थी, बस मान लो। हाँ, लेकिन एक बात है कि जो मिश्रा जी के लड़का है ये है बड़ा आज्ञाकारी, हाँ बड़ों का कहना मानता है। अब yogi ji तो बड़े ही है ना, yogi ji ने क्या कहा था कि अपराधियों को प्रदेश छोड़ना होगा, उनकी आज्ञा का पालन किया, प्रदेश छोड़ के निकल गया। तो भाई साहब ये हो क्या रहा है, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है, है?
मामूली आदमी कोई होता है तो अगर पुलिस का कोई मैटर हो जाए तो बगैर एफआईआर के पुलिस वाले उसके घर में घुस जाते हैं, उसके बाप को उठा लाएंगे, चाचा को उठा लाएंगे, फूफा को उठा लाएंगे, मामा को उठा लाएंगे, अगल बगल के मोहल्ले वालों को उठा लाते हैं, है? यहाँ पर भाई साहब मिश्रा जी, मिश्रा जी के लौंडा खुद ही उठा उठा घूम रहा है, लेकिन पुलिस मतलब कहती है कि हमको तो मिल ही नहीं रहा है, कहाँ है पता नहीं है? modi ji भी देखो हमारे एकदम चुप बैठे हुए, हाँ, नहीं तो उनका मूड खराब हो गया तो किसी दिन ये जो ajay mishra है ना मंत्री जी teni, हाँ उनसे पूछ भी लेंगे, टेने ओ टेने टेने तुम्हारा लड़का कहाँ है टेने। हाँ, लेकिन भाई साहब हम्म, इतनी बड़ी बड़ी बातें बताई जाती है कि उत्तर प्रदेश नंबर वन और ज़ीरो टॉलरेंस और अपराधियों को प्रदेश छोड़ना होगा और यहाँ पर अपराध ये वो, लेकिन सामने है आप देखो उत्तर प्रदेश नंबर वन, वो बेचारा गोरखपुर में होटल के अंदर जो इन लोगों ने मिलके मार दिया, वो पुलिस वाले दरोगा जी वो नहीं पकड़ में आ रहे हैं, ये तो मंत्री जी का बेटा है, जीरो टॉलरेंस है, उत्तर प्रदेश नंबर वन है, है? अपराध मुक्त प्रदेश है। तो अब आप अंदाजा लगा सकते हो कि ये प्रदेश बस ऐसे ही नंबर वन है।
बहुत हुआ सम्मान बेटा, बहुत हुआ सम्मान, बहुत हुआ सम्मान।